Hello Friends, नमस्ते and welcome to my channel simplicity queen. आज मैं आपको गेहूं के आटे के बारे में बताना चाहूँगी जो कि मार्केट में ऑलरेडी रेडीमेड पैक्ड मिलते हैं। तो ये पैक्ड गेहूं के आटे में क्या-क्या प्रॉब्लम होता है और वो हमें क्यों नहीं परचेज़ करना चाहिए वो मैं आपको आज को बत-, बताऊँगी। आज मैं आपको दो कैटेगरी के गेहूं बताती हूँ, एक है गुड ग्रेन और एक है मिलिंग ग्रेड ग्रेन। तो जब भी मार्केट में गुड ग्रेन को अलग कर दिया जाता है तब जो बाकी का गेहूं बचता है उसे मिलिंग ग्रेड ग्रेन बोलते हैं, जो कंपनियां आटा बनाने के लिए यूज़ करती हैं। तो ये जो मिलिंग ग्रेड ग्रेन है वो बहुत हल्की क्वालिटी के होते हैं और हमारे good grain thirty five to forty rupees पर के जी मिलते हैं। वहाँ पे मिलिंग ग्रेड ग्रेन सिर्फ twelve to fifteen rupees पर के जी मिलते हैं, इसीलिए कंपनी इस पे ही प्रोसेस करती है। तो चलो देखते हैं कैसे प्रोसेस होता है। पहले ये गेहूं को कंपनी पानी में भिगो के रखती है। पानी में भिगोने की वजह से ग्लूटेन मतलब गेहूं फूल जाता है। वो फूल जाने की वजह से आटा, एक तो आटा अच्छा वाइट बनता है और दूसरा जो गेहूं के ऊपर की परत होती है वो निकल जाती है आसानी से। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि वो लोग गेहूं के ऊपर की परत को निकाल देते हैं जिसमें हाईएस्ट फाइबर होता है, तो वो हमको फाइबर की कमी को भी पूरा नहीं करता। तो एक ये भी साइड इफ़ेक्ट है। और दूसरा हम आगे देखते हैं कि उसको ज़्यादा देर तक स्टोर करने के लिए वो कौन से केमिकल का यूज़ करते हैं। तो एक केमिकल है बेंजोइल पेरोक्साइड। ये केमिकल का यूज़ करके कंपनियां आटे को ज़्यादा देर तक स्टोर करती हैं, जिसे हम नॉर्मल लैंग्वेज में फ्लोर इम्प्रूवर भी बोल सकते हैं। तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि कितना फ्लोर इम्प्रूवर यूज़ कर सकते हैं तो हमें साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो मैं परमिशन की बात बताती हूँ कि परमिसिबल है सिर्फ four milligram, four milligram flour improver ही यूज़ कर सकते हैं, पर कंपनियां 400 मिलीग्राम तक इसको यूज़ कर देती है आटे को ज़्यादा देर तक अच्छा रखने के लिए। तो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी कि आयुर्वेदा के हिसाब से स्टोरेज टाइम क्या होना चाहिए। विंटर में आटा 30 डेज़ तक, समर में 20 डेज़ तक और रेनी सीजन में 15 डेज़ तक ही अच्छा रहता है। फिर भी कंपनियां अपने आटे तीन-तीन महीनों तक अच्छे रखने का दावा करते हैं। तो चलो हम देखते हैं कि इनसे क्या-क्या प्रॉब्लम होते हैं। तो इन फ्यूचर आपको blood pressure, diabetes, heart disease, kidney के प्रॉब्लम्स और लॉन्ग रन में तो आपको कैंसर तक होने का इससे खतरा है, क्योंकि वो फोर एम जी की जगह फोर हंड्रेड एम जी यूज़ करते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी कि आप बाज़ार से ही गेहूँ खरीदें, हमारे लोकल चक्की वालों से ही गेहूँ पिसवाएं और यूज़ करें। और अगर हो सके तो आप 15 से 20 दिन जितना ही आटा पिसवाएं, बाकी का आटा वापस पिसवाना चाहिए। वही आयुर्वेदा के हिसाब से बेस्ट होता है। और मैं यहाँ पे अपने पेरेंट, ग्रैंड पेरेंट सबको thank you बोलना चाहूँगी कि वो हमारे घर पे स्टोर करने वाले आटे को ही खिलाते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेशनल और अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching.